दोस्तों, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी का जन्म 6 अक्टूबर 1944 को बिहार के गया जिले के खिजरसराय के महकार गांव में हुआ था। जीतन राम मांझी के पिता जीतन राम मांझी फादर का नाम रामजीत राम मांझी है। जीतन राम मांझी के पिता खेतिहर मजदूर थे। जीतन राम मांझी की माता का नाम शुक्री देवी है। जीतन राम मांझी की माता दूसरे के घरों में भी जाकर काम करती थी। अगर बात करें जीतन राम मांझी की जाति जीतन राम मांझी कास्ट की तो बता दे कि मांझी महादलित मुसहर समुदाय से आते हैं। परिवार की आर्थिक स्थिति खराब होने के कारण जीतन राम मांझी को बचपन में अपने पिता के साथ दूसरों के खेतों में काम करना पड़ता था। हालांकि बाद में एक शिक्षक से प्रोत्साहन मिलने पर जीतन राम मांझी ने मन लगाकर पढ़ाई करना शुरू कर दिया था। जीतन राम मांझी ने साल उन्नीस सौ बासठ में मैट्रिक की शिक्षा पूरी की। इसके बाद उन्होंने साल उन्नीस सौ छियासठ में गया महाविद्यालय से स्नातक तक की शिक्षा प्राप्त की है। जीतन राम मांझी ने अपने करियर की शुरुआत साल उन्नीस सौ छियासठ में की थी। शुरुआत में उन्होंने लिपिक की नौकरी करना आरंभ किया। हालांकि कुछ साल नौकरी करने के बाद साल 1980 में जीतन राम मांझी ने लिपिक की नौकरी छोड़ दी। साल 2014 में हुए लोकसभा चुनाव में नीतीश कुमार की पार्टी जदयू ने बेहद खराब प्रदर्शन किया। पार्टी के खराब प्रदर्शन की जिम्मेदारी लेते हुए नीतीश कुमार ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। इसी के साथ नीतीश कुमार ने जीतन राम मांझी को बिहार का मुख्यमंत्री बना दिया। मुख्यमंत्री बनने के बाद जीतन राम मांझी ने कई अच्छे फैसले लिए, लेकिन कई फैसलों पर विवाद भी हुआ और उनके बयान को लेकर नीतीश कुमार की पार्टी जदयू से अलग होने के बाद जीतन राम मांझी ने साल 2015 में हिंदुस्तान आवाम मोर्चा नाम से अलग पार्टी बनाई। साल 2015 में जीतन राम मांझी की पार्टी ने बीजेपी के साथ गठबंधन में 21 सीटों पर चुनाव लड़ा, लेकिन उनकी पार्टी महज एक सीट जीत पाई। वही एक सीट खुद जीतन राम मांझी ने जीती थी। इसके बाद साल 2020 में हुए बिहार विधानसभा चुनाव में भी जीतन राम मांझी की पार्टी महज चार सीट ही जीत सकी। भी खासा विवाद हुआ। दिसंबर 2021 में जीतन राम मांझी ने पंडितों के लिए अपशब्द का प्रयोग किया था। जब उनके बयान पर विवाद बढ़ा तो जीतन राम मांझी ने ये कहते हुए माफी मांगी कि उन्होंने अपशब्द का प्रयोग पंडितों के लिए नहीं बल्कि अपने समाज के लिए किया था। साल 2020 में हुए चुनाव के दौरान दिए गए शपथ पत्र के अनुसार जीतन राम मांझी के पास चौवालीस दशमलव तीन आठ लाख रुपए की संपत्ति है।